दोस्तों, आज मैं आप सभी को Wall Decor प्रोडक्ट्स का पूरा online business आइडिया बताऊंगा, जिसको आप अपने घर से बिना कुछ इन्वेस्ट किए चालू कर सकते हैं। और हाँ, हर महीने दो से तीन लाख रुपए की गारंटीड अर्निंग कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लक्षित सेठिया, आप देख रहे हैं Social Seller Academy. इस video में मैं आपको Wall Decor प्रोडक्ट्स की पूरी इंफॉर्मेशन दूंगा और तो और ऐसे मैन्युफैक्चरर के भी बारे में बताऊंगा जिनसे आप होलसेल रेट में प्रोडक्ट लेके आगे सेलिंग कर सकते हैं। लेकिन रुको रुको, आखिर सबसे पहले समझते हैं कि आखिर ये Wall Decor प्रोडक्ट्स क्यों। और आपको बताऊं तो बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जो बहुत कम Investment में ये बिजनेस शुरू की थी और आज करोड़ों रुपए की अर्निंग कर रही है। मैं एग्जांपल की बताता हूँ, सबसे बड़ी कंपनी है वॉल मंत्रा। वॉल मंत्रा में आप जाएंगे तो आपको बहुत सारे Wall Decor के आइटम्स मिल जाएंगे। ये कंपनी भी बहुत छोटे लेवल से चालू हुई थी और आज करोड़ों पे अर्निंग कर रही है। ऐसे ही एक और कंपनी है जिसका नाम है डेकोर कंपनी। आप देख सकते हैं इनकी एडवर्टीजमेंट हर जगह आती है। ये भी Wall Decor के प्रोडक्ट ऑनलाइन सेल करते हैं और हर महीने लाखों की अर्निंग कर रहे हैं। ऐसी और भी वेबसाइट है जैसे वाइब क्राफ्ट। ये ऐसी कंपनी है जिन्होंने एक्चुअल बहुत कम Investment से चालू किया था, लेकिन क्योंकि Wall Decor का प्रोडक्ट बहुत ईजिली ऑनलाइन सेल होता है, आज ये कंपनियां करोड़ों पे अर्निंग कर रही है। आज इस video में जो मैं आपको बिजनेस आइडिया बताने वाला हूं, उससे आप भी अपने खुद की कुछ इसी तरीके की एक Wall Decor की ई कॉमर्स ब्रांड क्रिएट कर सकते हैं। Video को एंड तक के देखिएगा, कहीं पे भी स्किप मत कीजिएगा। लेकिन बिजनेस चालू कैसे करें इसके पहले ये जानते हैं कि आखिर Wall Decor सबसे प्रॉफिटेबल प्रोडक्ट ई कॉमर्स में क्यों है। सबसे पहला रीजन ये है कि आप अनलिमिटेड यूनिक डिजाइन क्रिएट कर सकते हैं। प्रोडक्ट को बनाना काफ़ी इजी है, सारी चीज़ें डिजिटल होती है। अगर आपके पास डिजाइनिंग का आइडिया है तो आप अनलिमिटेड प्रोडक्ट क्रिएट कर सकते हो। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि Wall Decor ना प्राइस इनसेंसिटिव प्रोडक्ट है। इसका ये मतलब है कि जो भी पर्सन खरीद रहा है वो प्राइस को नहीं देखता, वो डिज़ाइन को देखता है। वो देखता है कि किस तरीके से उसका घर और अच्छा बन सकता है और वो बहुत ज़्यादा प्राइस सेंसिटिव नहीं होता, पैसा खर्चा करने के लिए रेडी होता है। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि साइज इशू नहीं होता, क्योंकि जितने भी Wall Decor के प्रोडक्ट होते हैं वो ऐसे तो बड़े होते हैं लेकिन उनका वॉल्यूमेट्रिक वेट नहीं होता, वो पतले होते हैं। तो इसी वजह से इनकी जो शिपिंग कॉस्ट है वो आइडियली कम लगती है, बहुत ज़्यादा नहीं लगती। चौथा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि Wall Decor के प्रोडक्ट्स को आप ऑल ओवर वर्ल्ड बेच सकते हो। तो खाली इंडिया में तो आप बेचते ही हो, लेकिन इंडियन डिजाइन्स जो है आपको पता ही होगा कि पूरे वर्ल्ड में फेमस है और ऑल ओवर वर्ल्ड आप सेल कर सकते हो। और पांचवा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि Wall Decor के प्रोडक्ट्स में आप इजीली एक अच्छा मैन्युफैक्चरर या एक अच्छा wholesaler सर्च कर सकते हो, जो आज मैं आप सभी को इस video में भी बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, मैं एक ऐसे wholesaler, एक ऐसे मैन्युफैक्चरर के बारे में बता रहा हूँ जो आज इंडिया में सबसे बड़ा Wall Decor प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरर है। हमने बहुत रिसर्च किया, बहुत सारे होलसेलर्स को देखा और इनकी प्रोडक्ट की क्वालिटी और resellers के लिए सर्विस हमको सबसे बेस्ट लगी। इस ब्रांड का नाम है Saumic Craft. इनके फाउंडर का नाम है मिस्टर सौमिक जैन। ये बेसिकली जयपुर से हैं और तीन साल पहले इन्होंने Wall Decor प्रोडक्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग चालू की थी और आज इनके पाँच हजार से ज्यादा resellers हैं। इनकी कहानी बताऊंगा ना तो बहुत ज्यादा मोटिवेटिंग है। इन्होंने खुद ही Reselling Business से चालू किया था। ये कहीं और से प्रोडक्ट लेते थे और अमेज़न पे सेल करते थे।
और जैसे ही इनकी सेलिंग तेज़ी से ग्रो हुई, इन्होंने अपनी खुद की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डाल ली। इन्होंने सेलिंग के लिए एक चैनल पकड़ा अमेज़न को, उसमें कंटिन्यूसली सेलिंग करते गए। जब ये खुद ही मैन्युफैक्चरर कर रहे थे तो इनकी कॉस्ट भी कटिंग हो गई। और आप यकीन नहीं करेंगे, मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ, साढ़े तीन करोड़ से ज़्यादा की रेवेन्यू ये एक साल के अंदर अमेज़न से जनरेट कर चुके हैं। आप सिंपली अमेज़न पे जा करके Saumic Craft टाइप करेंगे तो इनके पूरे प्रोडक्ट्स आपको दिख जाएंगे। और पता है सबसे बढ़िया चीज़ क्या है, ये खुद ही बिजनेस नहीं कर रहे हैं, ये resellers को भी ये बिजनेस करना सिखा रहे हैं। resellers को भी प्रोडक्ट्स देते हैं, वो भी बहुत कम रेट पे देते हैं और उनको भी सिखाते हैं कि कैसे वो अमेज़न, फ्लिपकार्ट, मीशो जैसे प्लेटफॉर्म पे ऑनलाइन सेलिंग कर सके। ऐसे लोग बहुत कम होते हैं जो दूसरों को भी सिखाते हैं जब वो खुद ही प्रॉफिट बनाते हैं। तो जब मेरी इनसे बात हो रही थी तो इन्होंने पूरा दिखाया था कि इन्होंने एक लाख से ज़्यादा ऑर्डर्स डिलीवर कर चुके हैं। आज इनकी खुद की डिज़ाइनिंग टीम है जो डिज़ाइन करती है, इनकी खुद की मैन्युफैक्चरिंग टीम है, इनके पास खुद की मशीन्स है जहाँ से पूरा ऑटोमेटेड सिस्टम के थ्रू पूरी मैन्युफैक्चरिंग होती है। अच्छा, जितने भी ऑनलाइन सेलर्स और जितने भी resellers इनके साथ कनेक्टेड होते हैं उनके लिए ये वाइट लेबल करके प्रोडक्ट प्रिपेयर करते हैं। मतलब प्रोडक्ट में कहीं पे भी Saumic Craft की ब्रांडिंग नहीं होती। प्रोडक्ट में जो रीसेलर हैं या जो सेलर हैं जो प्रोडक्ट खरीद रहे हैं इनसे, उनकी ये ब्रांडिंग करते हैं और वो ब्रांडिंग करने के बाद ये प्रोडक्ट को देते हैं। मतलब जो resellers हैं वो अपना लोगो प्रिंट करवा सकते हैं। इनके पास आपको बहुत अलग-अलग तरीके की डिज़ाइंस मिल जाएगी। ये कस्टम भी डिज़ाइन बना सकते हैं, लेकिन जो सबसे पॉपुलर डिज़ाइन है इनकी वो बेसिकली है राधा कृष्णा डिज़ाइंस। इनकी बुद्धा डिज़ाइंस भी बहुत फेमस है, गणेश की डिज़ाइंस है, नेचर सीनरीज है जो काफ़ी ज़्यादा चलती है, मॉडर्न आर्ट है वो जो धीरे धीरे काफ़ी पॉपुलर हो रही है, और राजस्थानी डिज़ाइंस है। आपको तो पता ही है राजस्थानी डिज़ाइंस खाली इंडिया में ही नहीं ऑल ओवर वर्ल्ड बहुत फेमस है। और जैसे कि मैंने बताया किसी रीसेलर के पास खुद की डिज़ाइन है, वो चाहता है कि खुद की डिज़ाइन बनवाए तो वो भी कस्टमाइज करवा सकता है। आओ मैं आपको क्लोज फोकस करके इनके प्रोडक्ट की क्वालिटी दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं, मैं आपको क्लोजली दिखाता हूँ, ये एक्चुअली लाइव वीडियो है, एडिटेड नहीं है, और आप प्रोडक्ट की क्वालिटी को देख सकते हो। ये एक्चुअल में ऐसा प्रोडक्ट है जो फिजिकली आपके सामने है तो आपको बहुत पसंद आए। मैं आपको पूरी इनकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट दिखाता हूँ। देखिए पूरी अलग-अलग टाइप की इनकी मशीन्स है जहाँ पे इनके प्रोडक्ट पे कार्विंग होती है, प्रोडक्ट पे प्रिंटिंग होती है, प्रोडक्ट पूरा डिजाइन होके निकलता है। बहुत सारी अलग-अलग टाइप की मशीन्स है। जो प्रोडक्ट बन जाते हैं वो एक स्टोरेज एरिया पे जाते हैं। आप देख सकते हैं ये इनका स्टोरेज एरिया है जहाँ पे सारे प्रोडक्ट्स को रखा जाता है। इनके जितने भी अलग-अलग प्रोडक्ट है सबकी अलग-अलग प्राइसिंग है। मैं वीडियो में मेंशन नहीं किया हूँ, लेकिन एक लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन पे, जहां से जाके आप पीडीएफ में पूरी इनकी प्राइसिंग देख सकते हैं। अब आपको भरोसा हो गया होगा कि इनके साथ एक प्रॉफिटेबल online business शुरू किया जा सकता है। लेकिन रुको रुको, resellers के लिए ये इसके अलावा भी छह स्पेशल सर्विसेज देते हैं ताकि resellers अपने बिजनेस को तेज़ी से ग्रो कर सके। ये बहुत कम wholesalers देते हैं। सबसे पहली चीज़, मार्जिनेबल प्रोडक्ट्स। resellers को ऐसे प्रोडक्ट मिलते हैं और इस रेट में प्रोडक्ट मिलते हैं जिसमें वो इजीली अपनी मार्जिन लगा के ऑनलाइन सेलिंग कर सकते हैं और 70% तक की इजीली मार्जिन ले सकते हैं किसी भी ऑनलाइन सेलिंग से। इसका ये मतलब है कि अगर आपको सौ रुपए का ये प्रोडक्ट दे रहे हैं तो आप इजीली उस प्रोडक्ट को एक सौ सत्तर रुपए में आगे मार्केट में सेल कर सकते हैं। कहीं पे भी प्राइस के लिए आपको कंपटीशन नहीं फेस करना पड़ेगा। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, प्रोडक्ट अवेलेबिलिटी। ज्यादातर होलसेलर्स के साथ ये प्रॉब्लम होती है कि प्रोडक्ट ही सही समय में अवेलेबल नहीं होता जब कस्टमर को चाहिए होता है। इनके पास आपको प्रोडक्ट हमेशा अवेलेबल मिलेगा। इनके पास इनकी कंपनी में zero out of stock policy है। इसका ये मतलब है कि अगर कोई प्रोडक्ट आउट ऑफ स्टॉक जाता भी है तो 24 घंटे के अंदर वापस बना दिया जाता है। तीसरी सबसे बढ़िया सर्विस है less loss due to returns. आज की डेट में resellers को सबसे ज्यादा दिक्कत किस चीज में आती है? जब प्रोडक्ट रिटर्न आ जाता है। तो इनके पास ये पॉलिसी है कि ये फ्री में डैमेज प्रोडक्ट को रिटर्न करते हैं या रिप्लेस करते हैं या रिपेयर करते हैं और resellers को इसका कोई भी कॉस्ट नहीं लगता। तो resellers को ना कभी भी ट्रांजिट में हुए डैमेज से लॉस नहीं होता। इनकी चौथी सबसे बढ़िया सर्विसेज है resellers के लिए, वो है स्पेशल पैकेजिंग फॉर resellers. ये बेसिकली फाइव बाय सेवन पॉलीकॉरोगेटेड बॉक्सेस में अपने प्रोडक्ट को पैक करते हैं, जो कि काफी बढ़िया दिखता है। इसमें बॉक्स के ऊपर भी जो रीसेलर की ब्रांड है ये प्रिंट कर सकते हैं। जहां जहां resellers का नाम आता है ना, उससे resellers की ब्रांड बढ़ती है, उससे कस्टमर को रीसेलर के ऊपर ट्रस्ट होता है। ये ये करते हैं, ये पैकेजिंग पे भी रीसेलर का नाम प्रिंट करते हैं और इनफैक्ट पैकेजिंग की जो क्वालिटी भी है वो भी बहुत अच्छी है। इनकी पांचवी सबसे बढ़िया सर्विस है रेट स्टेबिलिटी। अब ज्यादातर रीसेलर को होलसेलर से ना यही प्रॉब्लम होती है कि पहले तो रेट कम था, फिर अचानक से रेट बढ़ जाता है, फिर कभी कम हो जाता है, फिर कभी बढ़ जाता है। अक्सर कम तो होता नहीं है, रेट तो हमेशा बढ़ता ही बढ़ता है। इनके पास आपको रेट्स की स्टेबिलिटी मिलती है। जो रेट आज से दो साल तीन साल पहले था, आज भी इनके पास वो सेम रेट पे प्रोडक्ट अवेलेबल है। और कभी इनकेस रेट चेंज भी होता है तो ये दो महीने पहले ही अपने resellers को इन्फॉर्म कर देते हैं कि आगे आने वाले दो महीने बाद रेट चेंज होगा। और जो छठवीं इनकी सर्विस है जो मेरे को सबसे अच्छी लगती है वो है इनका प्रोडक्ट डिफ्रेंसिएशन। ज़्यादातर होलसेलर्स क्या करते हैं, वो सेम प्रोडक्ट को हर रीसेलर को दे देते हैं। उससे क्या होता है, resellers का कंपटीशन बढ़ जाता है, प्रोडक्ट भी कस्टमर्स के लिए कॉमन हो जाता है क्योंकि उसी प्रोडक्ट को हर रीसेलर बेच रहा है। लेकिन इनके पास ऐसा नहीं है। ये क्या करते हैं कि हर रीसेलर को अलग प्रोडक्ट देते हैं ताकि रीसेलर का कंपटीशन ना रहे मार्केट में। हर रीसेलर को अलग टाइप की डिजाइन वाले प्रोडक्ट मिलते हैं। अब इससे क्या होता है समझना, हर रीसेलर को जब अलग डिजाइन का प्रोडक्ट मिलता है तो मार्केट में उनका कोई कंपटीशन नहीं बचता, और कंपटीशन नहीं बचता तो इसका ये मतलब है कि वो कस्टमर से ज़्यादा मार्जिन ले सकते हैं। ये सर्विस सिर्फ आपको वही होलसेलर दे सकता है जो खुद ही प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर कर रहा हो। अच्छा, सिर्फ यही नहीं, ये अपने प्रीमियम resellers को अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो का अकाउंट भी खोल के देते हैं और उनके लिए अकाउंट मैनेज भी करते हैं। आपको और बताऊं, अगर आप आके इनके पास कोई प्रोडक्ट कस्टमाइज करवा रहे हो और आप सपोज बल्क में खरीद रहे हो तो आपके लिए ये प्रॉपर प्रोडक्ट की फोटो शूट भी करते हैं। और सर्विसेज बताऊं, इनके पास आपको कैश ऑन डिलीवरी की भी सर्विस मिल जाएगी, इनके पास आपको फास्ट शिपिंग की सर्विस मिल जाएगी, इनके पास आपको इंटरनेशनल शिपिंग की भी सर्विस मिल जाएगी। इंडिया में रहे कि आप आउट ऑफ इंडिया कहीं पे भी प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं। टाइम टू टाइम इनका डिस्काउंट ऑफर भी चलते रहते हैं resellers के लिए, और आपको इनके व्हाट्सएप पे ही डायरेक्ट डेली बेसिस पे अपडेट्स मिल जाएंगे प्रोडक्ट्स के। अगर आप भी ज्वाइन होना चाहते हैं इनके व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट में तो इनका WhatsApp Number नोट कीजिए, nine three five one three eight nine two double zero. एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, nine three five one three eight nine two double zero. जब भी आप इन्हें व्हाट्सएप करेंगे तो बताना मत भूलना कि इनका नंबर आपको social seller academy से मिला है। अब दोस्तों एक और चीज़ मैं आप सभी से कहना चाहता हूँ कि हम किसी भी होलसेलर को फीचर करने से पहले प्रॉपरली अच्छे से रिसर्च करते हैं, उनके बारे में सारी चीज़ें पर्सनली देखते हैं, उनकी सर्विस पर्सनली देखते हैं और उसके बाद ही उसको उनको अपने यूट्यूब चैनल पे फीचर करते हैं। लेकिन किसी भी resellers और wholesaler के बीच में जो ट्रांजेक्शन हो रहा है वो उनका प्राइवेट ट्रांजेक्शन होता है, जिसमें हम इंटरफेयर नहीं करते। किसी भी wholesaler से डील कर रहे हैं तो पहले प्राइवेटली डील कीजिए, सेफली डील कीजिए। पैसा आपका है, रिस्क आपका है, तो आप पहले छोटा ऑर्डर दीजिए, फिर उसके बाद धीरे-धीरे आप बड़े ऑर्डर्स दीजिए। और बेसिकली जब आपको प्रॉपर ट्रस्ट हो जाए किसी wholesaler के ऊपर, जब भी आप बड़ा पैसा दीजिए। और हाँ, ऑनलाइन फ्रॉड से हमेशा बचे, इसीलिए जब भी आप किसी को पेमेंट करते हैं तो प्रॉपर डिटेल्स लेके पेमेंट कीजिए। बाकी सोशल सेलर में हम आपकी मदद करते जाएंगे और नए-नए wholesaler के साथ आपको कनेक्ट करते जाएंगे। मैं जानता हूँ ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो रही है, लेकिन एक पॉइंट और बचा है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको होम डेकोर के प्रोडक्ट ऑनलाइन सेल करना है तो कौन-कौन से जरिए है, कौन-कौन से प्लेटफॉर्म्स है। तो सबसे पहला तरीका है वो है मार्केट प्लेसेस पे सेल करो। बेसिकली फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, मीशो और भी बहुत सारे मार्केट प्लेसेस है, वहाँ पे लिस्टिंग करो, वहाँ पे सेल करो। उसका केस स्टडी ऑलरेडी है, सौमिक जी बहुत अच्छे से अमेजॉन पे सेल कर रहे हैं, तो आप भी अगर स्टार्ट करते हैं तो डेफिनेटली वहां पे भी आपको अच्छा रिस्पॉन्स आ सकता है। दूसरी बहुत गजब की टेक्निक है ऑनलाइन सेल करने की, और वो है जितने भी इंटीरियर डिजाइनर्स होते हैं उनका डेटाबेस इकट्ठा करो। जस्ट डायल में जाओ और हर शहर में जितने भी इंटीरियर डिजाइनर्स हैं उनके डेटाबेस निकाल लो। और निकालने के बाद एक बार जब आपके पास पूरे डेटाबेस अच्छे से बन जाए तो उसके बाद आप उनको ये प्रोडक्ट को पिच करो, क्योंकि अल्टीमेटली जो इंटीरियर डिजाइनर्स है वो मल्टीपल क्लाइंट के साथ काम करते हैं और अगर आपका कनेक्शन हो गया एक अच्छे इंटीरियर डिजाइनर से तो वो आपको बहुत बल्क में बिजनेस दे सकते हैं। और इसके बाद तीसरा और सबसे प्रॉफिटेबल तरीका है इस प्रोडक्ट को सेल करने का, वो है इंडिया में नहीं, आउट ऑफ इंडिया सेल करो, इंटरनेशनल सेलिंग करो। और ये कर सकते हो आप इट्सी के थ्रू। इट्सी एक प्लेटफॉर्म है जहां से आप इजीली इंडिया से out of India easily sell कर सकते हो, इजीली प्रोडक्ट को रजिस्टर कर सकते हो। ये भी एक मार्केट प्लेस है। अगर आपको इट्सी पे मुश्किल आ रही है, आप ढंग से रजिस्टर नहीं कर पा रहे हो या रजिस्ट्रेशन में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं बोलूँगा आप शॉपिफाई पे ही अपनी खुद की वेबसाइट बनाओ और उसको प्रमोट करो आउट ऑफ इंडिया। किसी भी एक कंट्री को टारगेट कर लो, चाहे वो यूएई हो, चाहे वो यूके हो, चाहे वो यूएस हो, जो कंट्री में आपको शिपिंग चार्जेस सही लग रहे हैं, जिस कंट्री में आप समझ रहे हैं कि आप इजीली अपना क्लाइंट बेस बना सकते हैं, उस कंट्री के लायक आप सबसे पहले एक वेबसाइट डिज़ाइन करो। अगर आपके पास कोई कॉम्पिटेंस नहीं है, नहीं पता आपको वेबसाइट कैसे डिज़ाइन करना है या जस्ट डायल से कैसे डेटाबेस को निकालना है, हमसे कांटेक्ट करो। हमारे पास सारे सॉफ्टवेयर्स हैं या ऐसे लोग हैं जो आपकी मदद कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ पक्का है, जिस प्रोडक्ट में आप इंडिया में 70 से 100% के बीच में मार्जिन अर्न करोगे, सेम प्रोडक्ट को अगर आप आउट ऑफ इंडिया बेचोगे तो आप 300-400% की मार्जिन अर्न कर सकते हो। अब मैं एक वीडियो में इससे ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको सीखना है कि कैसे Digital Marketing करते हैं, किस तरीके से बिजनेस ग्रो करते हैं, तो हमारे बहुत सारे कोर्सेज हैं जिनसे आप लर्न कर सकते हैं Digital Marketing कैसे कर सकते हैं या ऑनलाइन सेलिंग कैसे कर सकते हैं। अगर आपको पर्सनली समझना है कि इट्सी में कैसे सेल करते हैं या शॉपिफाई में वेबसाइट कैसे बनाते हैं, तो आप हमारी पर्सनल कंसल्टेशन भी ले सकते हैं। एंड अगर आपको हमारी वीडियो जेन्युइनली अच्छी लगती है, मतलब अगर आप प्रॉपर एंड तक के देख रहे हो अभी तक के, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो ताकि यूट्यूब को समझ आ जाए कि हाँ ये पर्सन अच्छा काम कर रहा है। कोई भी आपका डाउट है, क्वेश्चन है, तो आप बिल्कुल कमेंट करके हमें बताओ। ट्राई करूंगा मैं कि आपके कमेंट्स को देख के आपको एज सुन एज पॉसिबल मैं रिप्लाई करूं। और हाँ, अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है और मेरा एफर्ट अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं आप सभी के लिए इस तरीके की वीडियोस और बनाता रहूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में।